जय हिंद। आज हम लोग बात करेंगे Asian paint के बारे में। पिछले तीन चार महीने से लगातार वन साइडेड इस शेयर ने रैली दिखाई है। जून 2022 के अंदर इसने 52 वीक लो बनाया 2560 रुपए के आसपास। उसके बाद कंटिन्यूसली धीरे धीरे करके इसका जो फिफ्टी टू वीक हाई है, जो अभी रिसेंटली कुछ दिन पहले ही बनाया है शेयर ने पैंतीस सौ नब्बे रुपए के आसपास, यानी थर्टी सिक्स हंड्रेड के अराउंड। यहाँ पे लगातार आप देखोगे चार महीने के अंदर चालीस परसेंट का रिटर्न ये ऑलरेडी शेयर बना के दे चुका है। अभी पिछले तीन चार दिनों से हम देखते हैं तो तीन चार दिनों के अंदर कंपनी का शेयर करीब टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ के आसपास गिर चुका है। और जो गिरा है ना उसमें भी आप देखोगे कंटिन्यूसली एक दो दिन दो दो तीन तीन चार चार परसेंट की गिरावट देखी गई है। अब यहाँ पे बेसिकली जो इस शेयर के अंदर गिरावट देखी जा रही है और जो रिकवरी है वो नहीं आ रही है, मतलब अदर शेयर के कंपैरिजन में इस शेयर के अंदर रिकवरी नहीं आ रही है और जो गिरावट है वो एक्सटेंड होती जा रही है। तो अभी भी उतनी गिरावट नहीं हुई है, दो सौ ढाई सौ रुपये की हुई है। तो उस केस में क्या करना चाहिए, इस शेयर से एग्जिट ले लेना चाहिए या फिर ऑलरेडी हमारे पास है तो होल्ड करना चाहिए, या नहीं है आप लेने की सोच रहे हैं तो क्या ये प्राइस है यहाँ पे क्या एक्यूमुलेट करना चाहिए। अगर यहाँ पे एक्यूमुलेट नहीं करना चाहिए तो कौन सी प्राइस पे एक्यूमुलेट करना चाहिए, और इसके साथ तीन चार महीने भी अगर होल्ड करते हैं या छः महीने भी होल्ड करते हैं तो कहाँ तक पॉसिबिलिटीज़ है इस शेयर के जाने की, क्योंकि यहाँ पे क्वार्टर सेकंड के रिजल्ट भी आना बाकी है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, जब रशिया और यूक्रेन का वॉर का जब न्यूज़ आ रहा था, ये करीब जैन फेब मार्च के अंदर, जब एशियन पेंट या क्रूड रिलेटेड जो शेयर्स हैं उनके अंदर काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखी गई थी, क्योंकि आपने देखा था जो क्रूड का प्राइजेस था वो करीब सेवेंटी एटी डॉलर पर बैरल से बढ़कर 120 125 डॉलर पर बैरल तक पहुंच गया था, जिस वजह से कंटिन्यूसली जो भी क्रूड रिलेटेड शेयर्स थे उनके अंदर अच्छी खासी गिरावट देखी गई। लाइक केमिकल शेयर्स, उसके अलावा पेंट शेयर्स, उसके अलावा टायर शेयर्स, इन सब शेयर्स में अच्छी खासी गिरावट देखी गई। उस समय मैंने वीडियो बनाया था, सात मार्च की बात है, सात मार्च को इसने लो बनाया था करीब सत्ताईस सौ रुपये के आसपास। उसके अंदर मैंने एग्जैक्टली एशियन पेंट के बारे में समझाया था, इनका बिजनेस मॉडल क्या है और ये जो शेयर है मतलब पैंतीस सौ नब्बे या पैंतीस सौ साढ़े पैंतीस सौ का शेयर चलता था उस समय जैन फेब में, वहां से कंटिन्यूसली गिरकर ये शेयर आ गया था सत्ताईस सौ रुपए के आसपास और सत्ताईस सौ रुपए ही लो बनाया था। और उसी समय मतलब जिस दिन इसने फिफ्टी टू वीक लो बनाया था सात मार्च को, सेम डे मैंने वीडियो बनाया था और मैंने बताया था आपको क्या करना है। आप ये वीडियो देख सकते हैं अगर आपने नहीं देखा है, अगर आपने देखा है तो आपको एग्जैक्टली मालूम होगा मैंने उस वीडियो में क्या बताया था। उसके बाद फिर से इसमें गिरावट देखी गई और जो गिरावट है वो एक्सटेंड भी हुई, दो सौ रुपये और गिरावट एक्सटेंड हुई जून के अंदर, मार्च के बाद, ठीक है। उसके बाद जो ये पच्चीस सौ पचास या पच्चीस सौ साठ रुपए के आसपास गया, उसके बाद ये कंटिन्यूसली जो है वो पैंतीस सौ नब्बे यानी फिफ्टी टू वीक हाई पे टच किया। अब यहाँ पे बेसिकली जो गिरावट हुई थी उसका रीज़न मैंने क्या बताया था वो शॉर्ट में मैं आपको बता देता हूँ। क्रूड की वजह से गिरावट हुई और मैंने ये बोला था क्योंकि मार्केट ये मान के चल रहा था कि एशियन पेंट का जो बिजनेस है वो क्रूड रिलेटेड है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल गलत नहीं है।
पर एक्चुअल में आप कंपनी का ऑडिट रिपोर्ट पढ़ोगे, कंपनी के प्रोडक्ट पढ़ोगे, कंपनी के मैनेजमेंट को सुनोगे तो आपको आइडिया लगेगा एक्चुअल में जो क्रूड का रोल है वो कितना परसेंट है। यानी कंपनी का जो मेन बिजनेस मॉडल है, मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूं, क्रूड रिलेटेड पेंट बनाती है और साथ में वाटर वेस्ट रिलेटेड पेंट बनाती है, जिसमें कंपनी का जो रेवेन्यू है मेन वो आता है वाटर वेस्ट पेंट से। क्रूड बेस्ड पेंट से कंपनी का रेवेन्यू ये मान के चलिए जितना कंपनी वाटर वेस्ट पेंट से जनरेट करती है उसका आधा रेवेन्यू या आधे से कम रेवेन्यू क्रूड रिलेटेड पेंट से जनरेट करती है। बेसिकली जो क्रूड रिलेटेड पेंट जो कंपनी बनाती है वो ऑटोमोबाइल्स, इंडस्ट्रियल यहाँ पे काम आता है, और जबकि वाटर वेस्ट पेंट जो बना रही है जिसमें क्रूड का जो है रिलेशन वो बिल्कुल भी नहीं है या ना के बराबर है, वो घरों में यूज़ होता है। तो यहाँ पे आपको ये समझना है जो आ, मतलब crude related revenue company generate करती है वो घरों के मुकाबले जो वाटर बेस्ड पेंट यूज़ होता है घर के मुकाबले उसमें जो रेवेन्यू है वो काफ़ी कम जनरेट हो रहा है क्रूड रिलेटेड पेंट के अंदर। यहाँ पे आपको ये भी समझना पड़ेगा कि जो वाटर बेस्ड पेंट है जिसके ड्यूरेबिलिटी कम से कम 10 साल है, ये आपको ऑडिट रिपोर्ट में पढ़ने को मिलेगा। जहां हम क्रूड रिलेटेड पेंट की बात करते हैं तो यहाँ पे बेसिकली जो इसके ड्यूरेबिलिटी है वो दो से तीन साल ही है मैक्सिमम, जिस वजह से घरों में वाटर बेस्ड पेंट का यूज़ ज़्यादा होता है क्रूड रिलेटेड पेंट के कंपैरिजन में। अब यहाँ पे बेसिकली कार हो गया, इंडस्ट्रियल हो गया, तो वही क्रूड रिलेटेड पेंट का यूज़ है, आपको ये समझना है ज़्यादा। अब यहाँ पे मैं आपको ये समझा देता हूँ कि एक्चुअल में मतलब आप देखोगे जो क्रूड का प्राइस इतना ऊपर गया उसका इतना मतलब बड़ा फैक्टर इस कंपनी पे नहीं पड़ेगा पहले भी, और क्रूड का प्राइसेस नीचे आया है तो उसका भी फायदा इसको नहीं पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे बेसिकली हमें ये लगता है अगर क्रूड का प्राइसेस जब भी ऊपर जाता है तो क्रूड का प्राइसेस ऊपर जाने पर कंपनी का जो रॉ मटेरियल कॉस्ट है वो बढ़ जाता है, और क्रूड का प्राइस नीचे आने से जो कंपनी का रॉ मटेरियल कॉस्ट है वो कम हो जाता है, जिस वजह से कंपनी के मार्जिन ज़्यादा होंगे। अगर क्रूड की प्राइसेस ज़्यादा बढ़ेगी तो कंपनी के मार्जिन्स में प्रेशर दिखाई देगा, बिल्कुल ये फैक्ट है। पर आपको ये समझना होगा कि मार्जिन्स में प्रेशर जरूर दिखाई देगा क्रूड की प्राइसेस अगर बढ़ती है, और उतना नहीं दिखाई देगा। और क्रूड की प्राइसेस अगर गिरती है तो मार्जिन्स जो है इनके बढ़ेंगे पर उतने नहीं बढ़ेंगे, दोनों ही केस में आप ये समझो, है ना। मतलब आपको वन साइडेड नहीं जाना है कि क्रूड की प्राइसेस बढ़ गई तो एशियन पेंट को बेच दो, क्योंकि अब तो इनके मार्जिन में प्रेशर पड़ने वाला है। क्रूड की प्राइसेस कम हो गई तो एशियन पेंट को खरीद लो, अब इनके मार्जिन जो है वो उछलने वाले हैं। तो ये जो स्ट्रेटिजी है, ये माइंड सेट है, वो बिल्कुल गलत है, क्योंकि मैंने आपको समझा दिया है। सेवेंटी थर्टी परसेंट आप लेके चलिए, सेवेंटी परसेंट इनका जो बिजनेस है उसमें क्रूड का यूज़ नहीं है, थर्टी परसेंट जो बिजनेस है जहाँ से रेवेन्यू जनरेट करते हैं वहाँ पे क्रूड का यूज़ है अच्छा खासा, ये आप समझिए। तो यहाँ पे ऑलरेडी जब भी कंपनी मतलब कंपनी ऑलरेडी तैयार रहती है, जब भी क्रूड की प्राइसेस बढ़ती है तो ऑलरेडी कंपनी के पास इतनी इन्वेंट्री पहले से ही रहती है जो पाँच छः महीने कंपनी काम कर सके, क्योंकि कंपनी को मालूम है जो क्रूड की प्राइसेस जब भी बढ़ती है तो जो हाई में चली जाती है यानी हंड्रेड से ऊपर चली जाती है वो ज़्यादा समय तक टिकती नहीं है। आप ज़्यादा से ज़्यादा ये देखोगे दो महीने, तीन महीने, चार महीने, फिर वापस उनकी जो प्राइसेस है वो नीचे आना चालू हो जाती है, क्योंकि क्रूड की प्राइसेस जब भी बढ़ेगी ये इंडिया की इकोनॉमी के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। तो यहाँ पे आ, आपको ये देखना है कि आपको क्रूड की जो प्राइसेस है उसके अकॉर्डिंग शेयर को ना तो खरीदना है ना बेचना है। यहाँ पे आप कंपनी के जो लॉन्ग टर्म जो भी पैरामीटर है उनको आप देखिए, एक्चुअल में कंपनी का ग्रोथ कैसा है, कंपनी के फंडामेंटल कैसे हैं, कंपनी का जो वैल्यूएशन है वो कैसा है, उसको देख के आप इन शेयर्स में Investment कीजिए। आप सिर्फ क्रूड से रिलेटेड न्यूज़ सुन के या क्रूड की प्राइसेस बढ़ गई या क्रूड की प्राइसेस गिर गई उसको देखकर आपको इन कंपनीज में Investment नहीं करना है। आपको ये भी देखना है कि ये जो कंपनी है एशियन पेंट, एक आप बोल सकते हैं कि काफ़ी बड़ी कंपनी है, वर्ल्ड के अंदर भी आप देखोगे तो काफ़ी बड़ी कंपनी आती है, इंडिया के अंदर भी फर्स्ट नंबर की कंपनी है। तो यहाँ पे एशियन पेंट का बिजनेस मॉडल भी काफ़ी यूनिक है अदर पेंट कंपनी के कंपैरिजन में। तो आपको कभी भी इन्वेस्ट करना है एशियन पेंट के अंदर तो आप उसके पैरामीटर को चेक कीजिए, उसके बाद आप इन्वेस्ट कीजिए। अगर ओवर वैल्यूड है तो आप वेट कीजिए एक अच्छी वैल्यू पे आने के लिए, अगर अंडर वैल्यूड है तो बिल्कुल आपको इसको परचेस करना चाहिए लंबे समय के लिए। क्रूड की प्राइसेस देख के बिल्कुल भी Investment नहीं करना चाहिए। जहां पे हम इसका प्रॉपर वे देखते हैं तो मैं आपको बता देता हूं, कंपनी ऑलरेडी पिछले चार महीने में 40% का रिटर्न बना के दे चुकी है और जो रिटर्न बना के दिया है बेसिकली आप देखोगे धीरे धीरे कंपनी का शेयर ऊपर चलता रहा और फिर क्रूड की प्राइसेस भी आप देखोगे 120 डॉलर पर बैरल से डिक्रीज होकर हम देखते हैं आज 80 डॉलर पर बैरल पे आ चुकी है करीब करीब। तो ये एक ये फैक्टर रहा है कि मार्केट जो है एक इसको रिवॉर्ड कर रहा है, उसके चलते कि क्रूड की प्राइसेस कम हो गई तो लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस शेयर को बाय कर रहे हैं, भले ही बुक सही हो ना हो, पर ये जो न्यूज़ फैक्टर होता है ये काफ़ी काम करता है बाजार में, जिस वजह से कंटिन्यूसली इसके अंदर एक अच्छी रैली देखी गई। जो कंपनी के रजिस्टेंस है वो ब्रेक होते गए अपर साइड में और नई नई रैली इसके अंदर और आगे तक बनती गई। अब यहाँ पे जो है आप देखोगे ये जो शेयर है जो नॉर्मली कंपनी का पी ट्रेड करता है वो करीब 85-90 का ट्रेड करता है। अभी ये जब 3600 के आसपास चला गया, जब कंपनी का जो पी है वो 110 के आसपास चला गया। अभी हम देखते हैं जो कंपनी का प्राइस टू अर्निंग है वो लगभग गिरना चालू हो चुका है और कंपनी का शेयर भी लगभग सात आठ परसेंट गिर चुका है। जहाँ पे मैं अगर इसका वैल्यूएशन प्रॉपर देखता हूँ तो मैं आपको एक बार बता देता हूँ वैल्यूएशन इसका क्या चल रहा है, जिसमें सबसे पहले मैं एशियन पेंट का जो करंट प्राइस टू अर्निंग की बात करता हूँ तो कंपनी का करंट प्राइस टू अर्निंग अभी लगभग चल रहा है 89.6 का और ये हाई में चला गया था 110 के आसपास। तो यहाँ पे जो प्राइस टू अर्निंग है वो फेयर आ जाएगा, करीब 85 का हम फेयर मानते हैं। और जितनी भी पेंट कंपनीज है like Berger paint, Asian paint, इन दो कंपनीज पे ही मैं ज़्यादा भरोसा करता हूँ मार्केट के अंदर। अब यहाँ पे आप बर्जर पेंट देखते हैं तो बर्जर पेंट का जो प्राइस टू अर्निंग है वो भी लगभग 80 के अराउंड ही चलता है, पर अभी हम देखते हैं Asian paint के कंपैरिजन में बर्जर पेंट का प्राइस टू अर्निंग काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यूड चल रहा है। यहाँ पे ग्रोथ बर्जर पेंट में भी अच्छी आनी चाहिए। अब काफ़ी समय से Asian paint का जो शेयर है वो रैली कर रहा है कंटिन्यूसली, पर बर्जर पेंट का शेयर रैली नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे क्या कारण है बर्जर पेंट का शेयर रैली नहीं कर रहा है पर Asian paint का रैली कर रहा है, ये आगे जब क्वार्टर्स के रिजल्ट आएंगे जब ही अच्छे से पता चल पाएगा। यहाँ पे हम देखते हैं ओवरऑल कंपनी को, तो कंपनी का जो return on equity, return on capital employed more than 20% है, तो ये एक अच्छी बात है। साथ में प्रॉफिट ग्रोथ आप देखते हैं पिछले पाँच साल तीन साल जो बर्जर पेंट से थोड़ी कम रही है पर अच्छी मानी जाएगी, क्योंकि यहाँ पे पाँच साल और तीन साल में जो कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ है वो लगभग 10-12% पे है, एक लार्ज कैप कंपनी के कंपैरिजन में ठीक ठाक है। सेल्स ग्रोथ की हम बात करते हैं तो सेल्स ग्रोथ फोर्टीन परसेंट और तीन साल का हम देखते हैं फोर्टीन परसेंट, यानी सेल्स ग्रोथ पिछले पाँच साल और तीन साल का फोर्टीन परसेंट के अराउंड है। ये एक अच्छा फैक्टर माना जाएगा। और साथ में वैल्यूएशन की बात करते हैं तो ये करीब 89-90 के प्राइस टू अर्निंग पे चल रहा है, बर्जर पेंट 63 के प्राइस टू अर्निंग पे चल रहा है, जबकि बर्जर पेंट और Asian paint का जो प्राइस टू अर्निंग है वो लगभग Asian paint हमेशा महंगा चलता है बर्जर पेंट से, पर उतना डिफरेंस नहीं रहता है। अगर Asian paint का 90 का पी है तो बर्जर पेंट का जरूर उसके कंपैरिजन में 80 का होता है। पर अभी हम देखते हैं Asian paint के कंपैरिजन में बर्जर पेंट का जो प्राइस टू अर्निंग है वो लगभग 40% डिस्काउंट पे चल रहा है। और नॉर्मली बर्जर पेंट का जो नॉर्मली प्राइस टू अर्निंग होना चाहिए उसके कंपैरिजन में भी आप देखते हैं तो कम से कम 25% ये प्राइस टू अर्निंग डिस्काउंट पे चल रहा है। यहाँ पे ई वी टू एबिटा दूसरा वैल्यूएशन मैट्रिक है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो Asian paint का चल रहा है 54 के आसपास और बर्जर पेंट का चल रहा है 38, यानी जिसका जितना कम होगा वो उतना ही अंडर वैल्यूड होगा। तो यहाँ पे आपको ये देखने को मिलेगा कि बर्जर पेंट अभी भी अंडर वैल्यूड है Asian paint के कंपैरिजन में। डिविडेंड यील्ड दोनों का लगभग सेम है। और C M P to book value आप देखते हैं तो 23 टाइम्स पे ट्रेड कर रही है और बर्जर पेंट 15 टाइम्स पे ट्रेड कर रही है। ये भी एक वैल्यूएशन मैट्रिक है। बुक वैल्यू जो भी कंपनी का बुक वैल्यू है, जो कंपनी की टोटल असेट है जिसमें कंपनी टोटल लाइबिलिटी को माइनस कर देते हैं कंपनी की, तो बुक वैल्यू निकल के आ जाती है जो 23 टाइम्स है Asian paint का और बर्जर पेंट का 15 टाइम्स है। मार्केट कैप टू सेल्स आप देखोगे 10 टाइम्स आपको Asian paint का दिखाई देगा और बर्जर पेंट का आप देखते हो 6 टाइम्स आपको दिखाई देगा। तो हर लिहाज में बर्जर पेंट अंडर वैल्यूड है, पर मैं Asian paint के साथ भी बुलिश हूँ। एशियन पेंट ऐसा नहीं है मैं बर्जर पेंट के साथ कंपेयर करके मैं ये बोलूँ आपको कि आपको एशियन पेंट का शेयर नहीं लेना चाहिए, बर्जर पेंट का लेना चाहिए। आप बर्जर पेंट का भले ही ले लीजिए, रिजल्ट आने दीजिए। बाकी मैं एशियन पेंट पे भी बुलिश हूँ क्योंकि एशियन पेंट का जो सितंबर वाला क्वार्टर का रिजल्ट है वो काफ़ी बेहतरीन आने वाला है। एक तो क्रूड की प्राइसेस गिर गई, एक थोड़ा बहुत फैक्टर वो भी देखा जाएगा थर्टी परसेंट के अराउंड, जो भी कंपनी का रेवेन्यू उसका थर्टी परसेंट के अराउंड। इसके साथ जो आप देखोगे कंपनी का जो सेल्स है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है पिछले तीन चार क्वार्टर से, और जो मार्जिन्स है वो भी पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में थोड़े बहुत बढ़ेंगे। ओवरऑल आप देखोगे तो कंपनी का प्रॉफिट जो है वो लगभग चालीस से पचास परसेंट हो सकता है बढ़े, ऐसी पॉसिबिलिटीज़ है, हो सकता है इससे ज़्यादा भी बढ़ सकता है। तो उस केस में जो कंपनी का पॉसिबिलिटीज़ जो हमें लग रहा है उसके अकॉर्डिंग जो कंपनी का अर्निंग पर शेयर है सितंबर क्वार्टर से हम कंपेयर करते हैं वो चार रुपये का इंक्रीज होना चाहिए। और लगभग अगर नाइन्टी का पीबी बाजार इसको देता है तो नाइन्टी मल्टीप्लाई फोर यानी तीन सौ साठ रुपये कंपनी के शेयर की वैल्यू बढ़ जाती है। अभी कंपनी का शेयर का भाव चल रहा है करीब थ्री थ्री फाइव जीरो, इसमें आप, अ, तीन सौ पचास ही प्लस कर दीजिए तीन सौ साठ के कंपैरिजन में अप्रॉक्सीमेटली, तो ये हो जाएगा थर्टी सेवन हंड्रेड रुपीज़ अराउंड। तो यहाँ पे आप देखोगे तो शेयर में, अ, ऐसा कोई भी खराबी नहीं लगती है। तीन से छः महीने के अंदर ये शेयर जो है हो सकता है चार हज़ार रुपये की रेंज आसानी से पकड़ ले। गिरावट की पॉसिबिलिटीज़ जो है वो ज़्यादा नहीं है, यानी हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा ये दस परसेंट और करेक्ट हो जाए, उससे ज़्यादा इसके अंदर गिरावट की संभावना नहीं लगती है, क्योंकि यहाँ पे अब जो क्वार्टर्स के रिजल्ट आएंगे वो काफ़ी अच्छे आने चाहिए अकॉर्डिंग टू कंपनी, अ, मैनेजमेंट, और अकॉर्डिंग टू आप पूरा एनालिसिस करते हैं तो उसके अकॉर्डिंग भी इसकी जो वैल्यू है वो फ्यूचर के अंदर अच्छी खासी बढ़ सकती है। तो यहाँ पे एशियन पेंट का शेयर अगर ऑलरेडी आपके पास है, हम कंक्लूजन की बात कर रहे हैं, तो आपको बेचना नहीं चाहिए। आप दस परसेंट मैक्सिमम होल्डिंग ले सकते हैं अपने पोर्टफोलियो में। अगर आपको यहाँ से पाँच परसेंट की गिरावट और नज़र आती है तो वहाँ पे आप एक्यूमुलेट कीजिए, फिर और पाँच परसेंट की आती है वहाँ और एक्यूमुलेट कीजिए, वहाँ से ज़रूर ये शेयर रिवर्स करेगा। मुझे नहीं लगता कि ये शेयर और ज़्यादा नीचे जाएगा। तो यहाँ पे एशियन पेंट का शेयर बहुत बढ़िया लगता है। करंट प्राइस पे भी यहाँ से दो तीन परसेंट की और गिरावट आती है तो भी डरने वाली बात मुझे तो नहीं लगती है, पर फिर भी ध्यान रखें कि दस परसेंट की मैक्सिमम गिरावट हो सकती है किसी भी कारण से। अगर मार्केट में फॉल आता है तो ये शेयर भी गिरेगा, ऐसा नहीं है ये नहीं गिरेगा, ये भी गिर सकता है। तो आपको ये सब कुछ समझने के बाद शेयर में एंट्री लेनी है। मैंने बता ही दिया है कि क्रूड का जो फैक्टर है वो उतना नहीं है इन कंपनीज में। क्रूड का फैक्टर कितना परसेंट है वो भी मैंने आपको बता दिया, क्या यूज़ है, कौन सी इंडस्ट्री में यूज़ आता है क्रूड का पेंट और कौन सी इंडस्ट्री में यूज़ नहीं आता है। तो ये सब कुछ आपको क्लियर हो गया होगा। तो यहाँ पे ओवरऑल कंपनी के पैरामीटर स्ट्रांग है, कंपनी का जो प्राइस टोनिंग है वो लगभग पाँच से छः परसेंट महंगा है, बर्जर पेंट के कंपैरिजन में ज़्यादा महंगा है, पर हम बर्जर पेंट से उतना कंपेयर नहीं कर रहे क्योंकि एशियन पेंट का जो वैल्यू होना चाहिए, जो मार्केट वैल्यू वैल्यूएशन देता है पास्ट के कंपैरिजन में भी, उसके कंपैरिजन में मुझे परफेक्ट लगता है, तो मुझे एशियन पेंट में डर नहीं लग रहा। ऐसा नहीं है कि एशियन पेंट जो है वो महंगा चल रहा है बर्जर पेंट के कंपैरिजन में तो एशियन पेंट का शेयर गिरेगा, ऐसा नहीं है। बर्जर पेंट का अगर कम चल रहा है तो बर्जर पेंट का बढ़ सकता है, ठीक है। रिजल्ट के बाद और क्लियरिटी हो जाएगी उस शेयर में। बाकी एशियन पेंट के अंदर संभावना मुझे नहीं लगती है, जितनी संभावना मुझे लगती है वो मैंने आपको बता ही दी है। तो यहाँ पे बिल्कुल भी घबराने वाली बात नहीं है, बहुत बढ़िया शेयर है और ये जो शेयर है लॉन्ग लाइफ आप इसको अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हो, लंबे समय में ये बहुत बढ़िया रिटर्न आपको बना के देगा। कम से कम आप उम्मीद कर सकते हो कि ईजी वे में 12 से 15 परसेंट का सी ए जी आर रिटर्न आसानी से बना के दे देगा, मतलब 15-16 परसेंट आसानी से दे ही देता है अगर आप डिविडेंड भी इंक्लूड करते हैं। सो आज का वीडियो यहीं पर होता है। अगर वीडियो पसंद आए तो हमारा वीडियो आप लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ आप जरूर शेयर भी करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.